अगर आपके पास Redmi K50i या K40s या Redmi का कोई और मॉडल है तो उसके अंदर आप वाईफाई को कनेक्ट या डिस्कनेक्ट kaise kar सकते हो। वाईफाई को कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको इसे स्वैप डाउन कर लेना है, फिर उसके बाद आपको यहाँ पर इस तरीके से स्वैप करना है। ऑप्शन शो हो जाएगा वाईफाई का, इस पर टैप करके होल्ड कर लेना है। अगर आपको वाईफाई ऑफ हो तो इसको पहले ऑन कर लेना है इस तरीके से। तो जैसे आप इसको ऑन करोगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे राउटर के नेम शो हो जाएंगे, तो आप उसी वाले वाईफाई को कनेक्ट कर सकते हो जिसका आपको पासवर्ड पता हो। तो यहाँ पर मैं इस वाले वाईफाई को कनेक्ट कर लेता हूँ। इस पर टैप करने के बाद हम यहाँ पर इस पर पासवर्ड एंटर कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ से पासवर्ड को चेक भी कर सकते हो। यहाँ पर आप चेक भी कर सकते हो कि हमारा पासवर्ड सही है। तो हम यहाँ पर कनेक्ट पे टैप कर देते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे हमारा वाईफाई कनेक्ट हो चुका है। तो इसको डिस्कनेक्ट करने के लिए आपको ऐसे यहाँ पर एक एरो का आइकन शो हो रहा होगा, इस पर टैप कर लेना है। सबसे नीचे जाना है। तो यहाँ पर आपको जैसे इस पर टैप करोगे तो आपका कभी भी वाईफाई ऑटोमेटिकली कनेक्ट नहीं होगा। तो हम इसको पहले इनेबल कर लेंगे। तो यहाँ पर हम सीधा इसे फॉरगेट कर पाएंगे। कई बार हमारे जैसे कि वीवो या ओप्पो के फ़ोन में कनेक्ट का भी ऑप्शन शो हो जाता है, डिस्कनेक्ट का भी, तो हम इसे फॉरगेट कर देंगे। जैसे फॉरगेट करेंगे तो यहाँ पर हमारा वाईफाई है वो डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से अपने फ़ोन के अंदर भी वाईफाई को कनेक्ट या डिस्कनेक्ट कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।